हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है ज्ञान अरीना में। मैं हूं निशांत गुप्ता और आज चैप्टर टू के इस लास्ट टॉपिक में हम बात कर रहे हैं दोस्तों Type Property And Methods. ठीक है, प्रॉपर्टीज़ के और मेथड्स के कौन-कौन से टाइप हैं हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो जैसे कि प्रॉब्लम आप देख रहे हैं, I am confused by static class final. ठीक है, कहीं पे भी आप देखते हैं प्रॉपर्टीज़ के आगे स्टैटिक क्लास फाइनल या फंक्शन के आगे रखा हुआ, रखा हुआ होता है, मेथड्स के आगे होता है। ठीक है, तो ये है क्या, ठीक है, इन सब के बारे में हम, हम डिस्कस करेंगे इस लेक्चर में। और बहुत ही मस्त और अच्छे टॉपिक हैं दोस्तों ये, जो बहुत ज़्यादा आपके इंटरव्यू क्वेश्चन में पूछे जाते हैं। ठीक है, और सिंपल ये पता करते हैं जो आपके इंटरव्यूअर होते हैं कि आपको इन चीज़ों की नॉलेज है या नहीं है। ठीक है, क्योंकि आप जब एक्सेस करेंगे इनको या मेथड बनाएंगे या किसी नंबर ऑफ क्लासेस आप मॉड्यूल बनाएंगे तो आप कौन-कौन से आप कोड या प्रॉपर्टी या आपके मेथड को इनहेरिट करवाना चाहते हैं, ओवरराइट कराना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम दोस्तों एक लेते हैं स्ट्रक्ट। ठीक है, स्ट्रक्ट को कर देते हैं सम स्ट्रक्ट नाम का एक ले लेते हैं। ठीक है, जिसके अंदर दोस्तों हम रखते हैं स्टैटिक प्रॉपर्टी। ठीक है, जो कि स्टोर्ड प्रॉपर्टी है। ठीक है, हम कंप्यूटर प्रॉपर्टी के बारे में भी बात करेंगे, स्टोर प्रॉपर्टी। और दोस्तों अगर आपको नहीं पता है कंप्यूटर प्रॉपर्टी, स्टोर प्रॉपर्टी, तो आप जाके मेरे प्रीवियस चैप्टर देख सकते हैं, इसी चैप्टर, प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं इसी चैप्टर में। ठीक है, चलिए अब हम यहाँ पे कुछ भी वैल्यू डाल देते हैं। लेट्स सी समथिंग, ठीक है, थोंग हो गया, थिंग कर देते हैं समथिंग। ठीक है फ्रेंड्स, और दोस्तों हम सिंपल इसको कॉल करके देखते हैं। ये देखिए, आपने जब इसको स्टैटिक कर रखा है दोस्तों तो आपको इनिशिएट करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, ये देखिए स्टोर प्रॉपर्टी। ठीक है, आपने यहाँ पे इसको रन करेंगे तो आपका ये आउटपुट आपको मिल जाएगा जो कि इसमें एक्सेस है। स्टोर प्रॉपर्टी को एज ए स्टैटिक हम यूज़ करते हैं। स्टैटिक क्या करता है, आपका सिंगल आपको इनिशियलाइज करता है, आप इसको एक्सेस कर सकते हो विदाउट इनिशियलाइजेशन, सिंपल स्ट्रक्ट के क्लास का नेम लिख के। ठीक है, और हम ज़्यादातर स्ट्रक्ट में ही आपका स्टैटिक यूज़ करते हैं क्योंकि ये आपका वैल्यू टाइप है। ठीक है, तो ये आपकी स्टोर प्रॉपर्टी है। और अब देखते हैं दोस्तों आगे इसका दूसरा एग्जाम्पल। ठीक है, एक ले लेते हैं स्ट्रक्ट सम स्ट्रक्चर। ठीक है, सम स्ट्रक्चर नाम की एक क्लास बना ले, स्ट्रक्ट बना लेते हैं और उस स्ट्रक्ट में हम लेते हैं कंप्यूटेड प्रॉपर्टी। अभी तो स्टोर प्रॉपर्टी की हमने बात कर ली, अब हम बात करते हैं कंप्यूटेड प्रॉपर्टी। ठीक है, वेयर कंप्यूटेड प्रॉपर्टी, ठीक है। कंप्यूटर प्रॉपर्टी क्या होता है कि सिंपल इसको इनिशियलाइज कर दो, डिफाइन कर दो, क्वेश्चन डेटा टाइप है। यहाँ पे हम आ गए कि आप रिटर्न किस टाइप का करोगे वो आपने बता दिया। यहाँ पे हम गेट सेट दोनों यूज़ करेंगे, ठीक है। वैल्यू गेट भी कर देंगे, सेट भी कर देंगे। रिटर्न 120, ठीक है। सेट आपका ये आ गया जिसमें हम कुछ प्रिंट करा देंगे, प्रिंट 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 करा देंगे दोस्तों। यहाँ पे मैंने इसको प्रिंट करा दिया, ठीक है। You have set to किस में कर दिया है, न्यू वैल्यू, ठीक है। ये हमें आपका कंप्यूटर प्रॉपर्टी खुद प्रोवाइड कराती है सेट मेथड के अंदर न्यू वैल्यू, ठीक है। जो न्यू वैल्यू आपने डाली होगी वो इसके अंदर हम इसको यहाँ पे गेट कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। चलिए नॉर्मल इसको कॉल करके देखते हैं। सिंपल कैसे करेंगे, sum structure dot computed property, ठीक है। आपने इसको एज ए स्टैटिक वर्ड लिख रखा है तो इसको कंप्यूटर प्रॉपर्टी को एज ए स्टैटिक हम करेंगे तो ईजिली यहाँ पे गेट कर सकते हैं। देखिए आपका 120 आ गया, हमें इनिशियलाइज की ज़रूरत नहीं पड़ी स्ट्रक्ट को, ठीक है। अब दोस्तों हम बात करते हैं आपके क्लास की, ठीक है। अब क्लास में क्या होता है, स्ट्रक्ट में तो आपका स्टैटिक होता है, लेकिन क्लास के अंदर आपका, ठीक है, एक क्लास आपका कीवर्ड होता है और एक आपका होता है स्टैटिक, ठीक है। क्लास आपका क्लास कीवर्ड पे भी वर्क करता है, यूज़ करता है, और स्टैटिक भी यूज़ करता है, ठीक है। अब इन दोनों में क्या क्या डिफरेंस है उसको देखेंगे। उससे पहले हम क्या लेते हैं दोस्तों, एक क्लास बना लेते हैं ग्रांट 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 पेरेंट, ठीक है। ये हमने एक क्लास बना दी। इस क्लास में एक आपने स्टोर प्रॉपर्टी ले ली, static var number of year in marriage, ठीक है। कितने साल की आपकी मैरिज होनी चाहिए या हो चुकी है, ठीक है, वो आप पे डिपेंड करता है आप किस तरह से इसको यूज़ कर रहे हो। एक स्टैटिक फंक्शन बना देते हैं दोस्तों, ठीक है, इंट्रोड्यूस नाम से, ठीक है। और इसमें सिंपल प्रिंट करा देंगे आपका, इसी को प्रिंट करा दो simple number of year in marriage, ठीक है। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लास नाम से भी एक फंक्शन बना देते हैं, ठीक है, इंट्रोड्यूसिंग, ठीक है। इसमें भी सेम आपका यही प्रिंट करा दीजिए। अब मैं बताऊंगा कि कब कहाँ कैसे इसको कॉल किया जाएगा, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे दोस्तों, सिंपल ग्रैंड पेरेंट का अगर मैं लेता हूँ, ठीक है, यहाँ पे ये लगाऊंगा तो देखिए यहाँ पे इंट्रोड्यूसिंग आ जाएगा। आपने सीधी इसको क्या किया, कॉल कर लिया, कोई इशू नहीं है, आपका यहाँ पे 30 आ गया। लेकिन अगर मैं किसी क्लास में जो कि पेरेंट में नाम ले लेता हूँ उसमें इनहेरिट कर रहा हूँ ग्रैंड पेरेंट को, तो क्या आपका ये वाला मेथड या ये वाला दोनों ओवरराइट होंगे?
पहली चीज़। चलिए उसी पे बात करते हैं। तो पहले हम लेते हैं दोस्तों इंट्रोड्यूसिंग। अब आप देख रहे होंगे जैसे ही मैंने इंट्रो लिखा आपका इंट्रोड्यूस नहीं आ रहा, क्योंकि क्लास के अंदर आप स्टैटिक फंक्शन को ओवरराइट नहीं कर सकते हैं। अगर आपको ओवरराइट करना है तो उसको आपको एज अ क्लास लिखना पड़ेगा, जिसको हम as a stat without initialization call कर सकते हैं, और यहाँ पे इसको ओवरराइट भी कर सकते हैं अगर हम क्लास कीवर्ड लिखते हैं तो फंक्शन के आगे। देखिए जैसे ही मैंने क्लिक किया आपका ये ओवरराइट क्लास फंक्शन इंट्रोड्यूस हो गया। अब आप इसको चेंज भी कर सकते हो दोस्तों, 5 में लिख देता हूँ, ठीक है। अब देखिए अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पे इसको अगर चाहूँ तो स्टैटिक फंक्शन को लिखूँगा भी तो भी मैं इसको ओवरराइट नहीं कर सकता दोस्तों, ठीक है। अगर मुझे ओवरराइट करना होगा तो यहाँ पे मुझे क्या लिखना पड़ेगा, क्लास कीवर्ड। ये डिफरेंस है आपका स्टैटिक में और क्लास में। जब आप ग्रैंड पेरेंट को कॉलिंग करेंगे तो विदाउट इनिशियलाइजेशन आप एज अ स्टैटिक कॉल कर सकते हैं क्लास को भी, लेकिन अगर आप इसको इनहेरिट करेंगे तो आप स्टैटिक को ओवरराइट नहीं कर सकते, आपको क्लास वाला ही ओवरराइट करना पड़ेगा, क्योंकि इसी को कर सकते हो, ये इसकी प्रॉपर्टी है, इसने क्लास कीवर्ड का इंट्रोड्यूस हुआ दोस्तों, ठीक है। चलिए अब हमारा यहाँ पे ये तो हो गया। अब हम बात करते हैं दोस्तों फाइनल कीवर्ड की, ठीक है। अभी फाइनल कीवर्ड क्या है, फाइनल कीवर्ड के लिए एक बना लेते हैं फंक्शन फाइनल करके, ठीक है। फाइनल कीवर्ड कुछ भी नहीं है, वो क्या करता है आपके फंक्शन को प्रिवेंट करता है या प्रॉपर्टी को कि आप उसको क्या नहीं कर सकते, ओवरराइड नहीं कर सकते। आप इस फंक्शन को ओवरराइड नहीं कर सकते, फाइनल कीवर्ड उस चीज़ को प्रिवेंट करता है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे लिख दो कांट ओवरराइड, ठीक है, कांट ओवरराइड। अगर आप चाहो तो यूज़ भी करके देख सकते हो। फाइनल को अगर मैं करूँगा पेरेंट, अगर नॉर्मली कॉल करना चाहूँगा तो आप देख रहे हैं यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि ये आपका नॉर्मल फंक्शन है, स्टैटिक नहीं है ना क्लास है। अब मैं इस तरह से इसको कॉल आ गया, ये देखिए दोस्तों आपका यहाँ पे ये आ रहा है, ठीक है। अगर आप इसको क्लिक करेंगे, ठीक है, तो आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर मैं यहाँ पे इसको लिखना चाहूँ, करना चाहूँ तो मैं इसको ओवरराइट नहीं कर सकता दोस्तों। सिंपल मैं इसकी प्रॉपर्टी को यूज़ कर सकता हूँ इस फंक्शन को, क्योंकि मैंने फाइनल एज अ लिख दिया है, ठीक है, लेकिन मैं इसको ओवरराइट नहीं कर सकता अगर फाइनल कीवर्ड लिखा है। तो ये डिफरेंस है आपका स्टैटिक क्लास और फाइनल में, ठीक है। अब दोस्तों अगर हम किसी नॉर्मल एप्लीकेशन की बात करें, अगर मान लीजिए swift डेवलपर्स ने कोई एप्लीकेशन आपकी यूज़ कर रखी है ब्लूटूथ की, तो मैं उसमें आपको बताता हूँ, ठीक है। मान लीजिए एक स्ट्रक्ट नाम का ब्लूटूथ है, ठीक है, दैट मीन्स ब्लूटूथ नाम का एक स्ट्रक्ट है, हाँ ठीक है दोस्तों, ओके। यहाँ पे ब्लूटूथ में ले लेता हूँ आईडी, ब्लूटूथ की आईडीज़ यहाँ पे पड़ी हुई हैं, ठीक है, और वो पड़ी हैं स्ट्रक्ट के अंदर, बहुत सारे हो सकते हैं स्ट्रक्ट के अंदर। आईफोन ले लेता हूँ अभी तो मैं, ठीक है। अब आईफोन के अंदर मान लीजिए स्टैटिक लेट आईफोन 4, इसकी ब्लूटूथ आईडी, ठीक है, कुछ भी आप कर लीजिए, या आपका ब्लूटूथ आईडी हो गई, आप गेट कर सकते हो कभी भी कहीं पे भी, ठीक है, आराम से, क्योंकि ये आपने स्टैटिक यहाँ पे दे रखा है। ऐसे ही आप करना चाहो तो यहाँ पे कर दीजिए, यहाँ पे ये 4 5 कर दीजिए आईफोन, यहाँ पे आप 3 कर दीजिए, ठीक है। तो इस तरह से भी आप यूज़ कर सकते हो। अगर आईफोन के लिए करना है, आईफोन के लिए हो चुका है, अगर एंड्रॉयड के लिए that means करना है, आपको आईडी चाहिए, तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ एंड्रॉयड एंड्रॉयड लिख देंगे और यहाँ पे आपका काम हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम स्टैटिक कीवर्ड को भी यूज़ करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो हमने क्या देखा कि स्टैटिक क्लास और फाइनल में क्या डिफरेंस है, कैसे यूज़ किया जाता है, कहाँ कहाँ होता है, सारी चीज़ें क्लियर हो गई। अब दोस्तों अगर आप चाहो तो इसका अल्टरनेट मैं बताऊंगा। अब इसका इस टॉपिक से कोई रिलेशन नहीं है जो मैंने ऊपर आपको डिफाइन कर रखा है इन तीनों से। मैं सिंपल आपको इसका स्ट्रक्ट का एक अल्टरनेटिव बताऊंगा कि आप इस तरह से भी यूज़ कर सकते हो। अल्टरनेटिव, ठीक है। आइडिया क्या है, इनम बना के, इनम मान लीजिए एयर ड्रॉप नाम से मैं बना लेता हूँ आईडी, ठीक है, और स्ट्रिंग टाइप की होंगी ये, ठीक है, और सिंपल केस आप रख दो इनका, ठीक है, और नेम रख दो आईफोन 4 इक्वल, ठीक है, एयर ड्रॉप आईडी कुछ भी रख दो आप एज ओ विश, ठीक है। ऐसे ही केस आप बनाओगे, यहाँ पे आप कर दो आईफोन 5, यहाँ पे चेंज कर दो। इस तरह से भी दोस्तों आप इसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपको मैंने बता दिया है। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा चैप्टर 2 जो है ख़त्म हो जाता है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में अब हम नेक्स्ट चैप्टर शुरू करेंगे, ठीक है, इसी में इंटरव्यू में की आपके कंप्लीट ट्यूटोरियल में, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में।